परदेश सरकार ने निलो खेडी हलके के सीधपूर राइसन वकार से डोड में वियाम चालाएं बनाने के लिए 35 लाग रुपे प्रति गाम देने की घोशना की थी जिसके बाद सरकार द्वारा जारी 20-20 लाग रुपे की पहले किष्ट आने पर ग्राम पंचायतों ने वियाम चालाओ का निर्मान शुरू कर दिया था लेकिन 6 ग्रांट ना आने से यह कारे रुप गया करीबन एक साल बीत जाने के बाद वकाया ग्रांट ना आने से इन निर्मान धिनवे अमशालाओ में कबाड उगना शुरू हो गया नतीजतन मौचुदा हालात यह हैं कि इन में पैदो हुई जाड़ियों गासुस के कारण लोग इन में जाने से भी कत्राते हैं गरामिनों ने बताया कि सरकार प्रदेश वर्व में उपमंडर वजिलास्तर पर योग दिवस मनाने के लिए लाखो रूपे खर्च करती है योग दिवस को मनाने के लिए पूरा प्रशाशन कहीं दिनों से योग दिवस को लेकर त्यारियों में जुटा था लेकिन गरामिन प्रवेश में जीवन यापन करने वालों को योग से जोड़ने के लिए सरकार प्रशाशन की गंभीरताद दिखाई नहीं दे रही है लोगों ने मांगी है कि अधूरी पड़िवे राम शालाओ को शिगर पूरा किया जाए जो सरकार ना पैस हदियत है व्याम साड़ा के वास्तर जी ठीक है वो कोई गरांट आया था ठीक है तो ऐसी खंड रो रही है पैसे भी आयत इसके तब भी निकाम हो रहा इसका करने पते के पैसं दे व्याम के लिए तो फिर साल पहले गरांटा था चे मिन ने गरांटाया उसका तो सरकार ना कोई पैसं दी आक्स निठाया कोई तो पता कि पैसा पर बादी खंड रोगी हो जमी बने बनाई तो फिर समधान ने रहा कोई भी तो बिल्डिंग थे जोन से स्वारी तीक खतम हो गी पैसा ने आए उसका तो बस बच्चे आसे फिरो कोई कामीन या ना कोई समधान खेलने के लिए सरकार से दोबारा ग्रांट दिये जाए उसको तियार किरा जाए जाए जोगी बीच में अधर में ही लटकी पड़ी है वो खंडर बनगी है उसमें लोग आवारा पसु गूम रहे हैं जो भी को आई उसका कामद हो रहा है हम सरकार हचतते हैं कि उसको जल जल पूरा किया जाए ग्रांट दी जाए कि पिछे मुख्यमंद्री जी ने बुखना करी थी व्याम सब्सक्राइब के लिए जी योग दूसे भी अंत्रस्टे की जूंको एजी वह पेंडिंग बड़ी अखंटर बनगी है यह उनको ग्रांटे नहीं एक साल हो गया जी नहीं अभी एक्शन साब स पैसर ली जोने वाड़ा कुछ तो हमारी कंप्लीट हो गया कुछ दूरी एं उनका भी पैसा जल्द जल्दी से जल्दी उनका पैसा मंगवाए जाएगा और ताकि जो अदूरा काम पड़ा उसे पूरा किया जल्दी इन पर कारवाई होने वाड़ी है